प्यार और व्यापार बढ़ाना है तो घर में लगाईए इन तस्वीरों को नमस्कार स्वागत है आपका माई जो 30 पर घर का इंटेरियर वास्तु सुन्दर होने के साथ साथ वास्तु संमत भी होना चाहिए घर को सजाने में खूबशुदत पेंटिंग्स और तस्वीरों का प्रियों यदि वास्तु के आधार पर किया जाए तो यह पॉजिटिव इनर्जी को आकरशित करता है ठीक इसी प्रकार व्यापार पढ़ाने के लिए दुकान और पतिष्ठान में विभिन्न तस्वीरों को लगा कर लाब राप्त किया जा सकता है आए जानते हैं कौन सी तस्वीर कहां लगाने से फायदा होगा दुकान या ओफिस में ना लगाएं ऐसी तस्वीर जिहां दुकान या ओफिस या आपके किसी अन्यकार इस्थल पर रोते हुए कोई भी तस्वीर नहीं लगाने चाहिए इसके अलावा आखे बंद किये प्राणियों, सुर, बाग, खरगूश, उल्लू, बगुला, आदे तस्वीरे भी नहीं लगाने चाहिए भयाना आकरतियां या फिर दीनता दर्शाने वाली तस्वीरे भी अच्छी नहीं माने जाती है ऐसी तस्वीरों से होगी तरक्की आप जिस चीज का बिजनेस करते हैं या फिर जिस प्रकार की नोगरी करते हैं उससे जुड़ी ही तस्वीर लगाने से व्यापार धंदे में ब्रद्धी हूती है जो व्यापार आप करते हैं उसी से जुड़े विश्व कषिद्व व्यत्तियों के चित्र सहे दिशा में उप्यूत स्थान पर लगा सकते हैं अगर इशान खौण में बना हो सौचाले अनुसार सही नहीं है यदि आपके घर में रशोई आगने कोण में नहीं है तो आपको यग करते हुए रिशी और विप्रजन्नों की फोटो लगाने चाहिए वास्तु के अनुसार माना जाता है कि रशोई घर में माता अनपूर्ण का चित्र लगाना भी सुग होता है मगर कई लोगों के यहां रशोई घर में मानसा हार भी पकाया जाता है ऐसे में रशोई घर में महा विद्या माता चिन्न मस्ता का फोटो लगाना सुग होता है मुख्य द्वार पर लगाई ये चित्र यदि आपके घर का मुख्य द्वार वास्व के सिध्धानतों के अनरूप ना हो या फिर छोटा हो तो उसके इर्दिगिर्द बेल पूटे इस प्रकार से लगाने चाहिए कि वा बड़ा दिखाई दे सके शयनकच यदि हो अगनी कोण में यदि आपके घर में शयनकच अगनी कोण में हैं तो घर की पूर्व मद्ध दिवार पर शांत समुत्र का चित्र लगाना लाव प्रद हो सकता है जब मकान हो दच्छन मुखी दच्छन मुखी मकान प्राया शुब नहीं माने जाते मगर वास्तु में कुछ पदलाव करके घर की शुबता में व्रद्ध की जा सकती है इसके लिए स्वर्ण पालिस युक्त नोग्रेयंत्र मुख द्वार के पास इस्थापित करना चाहिए साथ ही द्वार परहल्दी से स्वास्तिन भी बनाना चाहिए